हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम करेंगे worksheet chapter one class seventh worksheet number six का question number four. Arrange the following in ascending order. अब इसको देखो बहुत ध्यान से देखना है। जो क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव है वो अलग एलसीएम वाले मेथड से कराऊंगी, क्योंकि सबसे ईजी वही एलसीएम मेथड पड़ता है, कोई और करने की ज़रूरत नहीं है। फिर इसकी हेल्प से जो आपका क्वेश्चन नंबर वन और थर्ड है, अगर आप चाहो तो उनको भी एलसीएम मेथड से कर सकते हो, मैं आपको वो भी बता दूंगी। देखो अब इससे पहले जितने क्वेश्चन आ रहे थे, मैं आपको दिखा रही हूँ एक बार। इससे पहले जो क्वेश्चन आ रहे थे वहाँ पर हमारे पास दो रैशनल नंबर होते थे, वहाँ हम ग्रेटर या लेस देन में उनको क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख लेते थे। लेकिन अब हमारे पास दो रैशनल नंबर नहीं है, हमारे पास तीन है या तीन से ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो अगर ज़्यादा नंबर आने लग जाए तो हम कौन सा मेथड यूज़ करेंगे, एलसीएम मेथड। उसके लिए देखो आप क्या करोगे, यहाँ पर सेवन है, नाइन है और फाइव है। आप ये जो डिनोमिनेटर में जो आपको नंबर दिए गए हैं, आप सबसे पहले उनका एलसीएम फाइंड करोगे, सेवन, नाइन और फाइव। ठीक है, अब आप यहाँ से देखो, यहाँ तो कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो मतलब कोई भी ऐसे नंबर नहीं है दो या तीन नंबर जो ये एक ही टेबल में आते हैं, तो यहाँ पर सारे ही अलग अलग हैं। तो हम आप इसको कैसे करते हैं, पहले फाइव से कर देते हैं, फाइव के टेबल में सेवन नहीं आता, नाइन नहीं आता तो वन, फिर सेवन से कर दो, सेवन वन ज़ार सेवन, सेवन के टेबल में नाइन नहीं आता तो एज it is, फिर नाइन। या फिर इतना ये सब कुछ लिखने की ज़रूरत भी नहीं थी, आप डायरेक्ट देख लेते कि अगर नंबर ऐसे हैं कि जो किसी एक सिंगल टेबल में नहीं आ रहे हैं तो जो भी नंबर दिए गए हैं आप उन्हीं को ही मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो आपके पास क्या आएगा, <clears throat> मल्टीप्लाई करेंगे फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव, थर्टी फाइव को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास थ्री हंड्रेड फिफ्टीन। आप अलग से मल्टीप्लाई करके देख लेना। अब आप क्या करोगे, यहाँ पर आपको एक लाइन लगानी है, ठीक है, यहाँ पे एक लाइन लगाओगे, जितना आपका एलसीएम आया हुआ आप उसको कहाँ लिखोगे, नीचे। ठीक है, दोबारा से बता रही हूँ, जो नीचे वाले नंबर हैं आप उनका एलसीएम निकालोगे, जो एलसीएम आ जाएगा उसको आप यहाँ नीचे डिनोमिनेटर में यहाँ लिख दोगे। ठीक है, अब आपको क्या करना है, मैं यहीं पर ही लिख रही हूँ क्योंकि ये भी आपको सारी चीज़ें आनी चाहिए। नीचे वाले नंबर को नीचे वाले नंबर से क्या करोगे, डिवाइड। क्या करना है, नीचे वाले नंबर को नीचे वाले नंबर से क्या करना है, डिवाइड। आप थ्री हंड्रेड फिफ्टीन को किससे डिवाइड करोगे, सेवन से। तो मैं यहीं पर ही लिख रही हूँ थ्री हंड्रेड फिफ्टीन, इसको मैं किससे डिवाइड करूँगी, सेवन से। ठीक है, सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट, यहाँ से रिमाइंडर आएगा थ्री, यहाँ से मैंने लिया फाइव, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव। ठीक है, अब आपको क्या करना है, देखो नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड किया है, कर लिया यहाँ पे, और जो आंसर आ जाएगा उसको जो ऊपर नंबर दिया होगा उससे क्या कर लेंगे, मल्टीप्लाई। ठीक है, इसको मल्टीप्लाई कर लो, ये आ जाएगा वन एट्टी। ठीक है, तो यहाँ पर आप लिख दोगे वन एट्टी, फिर कोमा लगाओ। यही प्रोसेस आपको हर एक नंबर के लिए करनी है। नीचे वाले नंबर को नीचे वाले से डिवाइड करेंगे और जो आंसर आ जाएगा उसके ऊपर वाले से मल्टीप्लाई। यही हमें करना है। मैं यहीं पर ही लिख रही हूँ इसको, थ्री हंड्रेड फिफ्टीन, इसको किससे डिवाइड करेंगे, नाइन से। नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन, इलेवन में से सेवन माइनस होगा four, five, nine five ज़ार फोर्टी फाइव, ठीक है। अब यहाँ से आंसर आया थर्टी फाइव, थर्टी फाइव देखो नीचे वाले नंबर को नीचे वाले से डिवाइड किया, थ्री हंड्रेड फिफ्टीन को नाइन से डिवाइड किया तो थर्टी फाइव आ गया, और जो आंसर आएगा उसको ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई, ठीक है। इनको मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव फाइव ज़ार twenty five, five two, five three ज़ार फिफ्टीन प्लस टू सेवनटीन, तो यहाँ से आ जाएगा वन हंड्रेड सेवेंटी, तो यहाँ लिखेंगे one seventy five. Next same हम इस, इसके लिए करेंगे, यहाँ थोड़ा ऊपर कर लेते हैं इसको। यहाँ पर देखिए यहाँ लिखा हुआ है थ्री हंड्रेड फिफ्टीन को किससे करेंगे, फाइव से, इसको डिवाइड करेंगे कितना आएगा, five six are thirty, five three ज़ार फिफ्टीन। आंसर आया सिक्सटी थ्री है, तो सिक्सटी थ्री की किससे मल्टीप्लाई होगी, नंबर ऊपर है टू तो टू से मल्टीप्लाई कर दो, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, तो यहाँ से आता है वन ट्वेंटी सिक्स। क्लियर है। नीचे वाले नंबरों का एलसीएम लेना है, नीचे वाले नंबर को नीचे वाले से डिवाइड करेंगे और जो डिवाइड करके क्वोशंट आएगा उसकी मल्टीप्लाई जो नंबर ऊपर है, ठीक है, ये आ गया। अब यहाँ से देखो आपको क्या करना है, ये जो नंबर ऊपर आ गया, अब आपको देखो यहाँ पर क्या लिखना है, arrange the following in ascending order. Ascending order क्या होता है, देखो जब आप सीढ़ियों पे चढ़ते हो, मैंने आपको सिक्स क्लास में भी समझाया था, जब आप सीढ़ियों पर चढ़ते हो, जैसे ये, ये फर्स्ट नंबर की स्टेयर है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, जब हम नीचे से ऊपर जाते हैं, ठीक है, कहाँ नीचे से ऊपर जाते हैं, तो सबसे पहले जो छोटे नंबर की सीढ़ी है वो आएगी वन टू थ्री फोर। तो असेंडिंग ऑर्डर होता है तो उसमें सबसे पहले छोटा नंबर लिखा जाता है, फिर बड़ा, फिर बड़ा और फिर सबसे बड़ा। तो आप इन तीनों नंबर में से देखो यहाँ पर सबसे छोटा कौन सा है, one twenty six, one seventy five और वन एट्टी में, इनमें सबसे छोटा कौन सा है, वन ट्वेंटी सिक्स। सब जो सबसे छोटा उसके ऊपर आप ऐसे नंबर डाल देना, सबसे छोटा नंबर कौन सा है, वन ट्वेंटी सिक्स, इसको फर्स्ट नंबर पे लिखना पड़ेगा। उससे बड़ा है वन सेवेंटी फाइव, यहाँ पर सेकंड लिख देना, उससे बड़ा है वन एट्टी, तो यहाँ पर वन एट्टी, ठीक है। तो आपको पता चल गया कि जो तीनों रैशनल नंबर हैं उनमें जो सबसे पीछे है वो सबसे छोटा है, क्योंकि वहाँ वन ट्वेंटी सिक्स आ रहा है। उसके बाद कौन सा वन सेवेंटी फाइव वाला मतलब फाइव बाई नाइन, उसके बाद वन एट्टी वाला मतलब फोर बाई सेवन। तो हम यहाँ लिखेंगे असेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। तो उसमें सबसे पहले क्या कौन सा आएगा, जहाँ पर वन लिखा हुआ है उसके ऊपर वाला नंबर टू बाई फाइव, उसके बाद यहाँ इस पे टू लिखा था तो फाइव बाई नाइन, और फिर लास्ट में कौन सा आ जाएगा फोर बाई सेवन, ठीक है। तो यही आपका आंसर बन जाएगा। इसी अगर आपको ये वाला क्वेश्चन समझ आ गया तो इस पे ही बेस्ड आपके क्वेश्चन नंबर फोर का जो बचा हुआ पार्ट है वो भी इसी पे ही होगा, और फिफ्थ के जो दो पार्ट हैं वो भी इसी मेथड पर होंगे। नेक्स्ट है इसका सेकंड पार्ट।
Minus three by four and minus five by minus twelve और लास्ट है आपका माइनस सेवन बाई सिक्सटीन। तो सबसे पहले देखो आप क्या करोगे, इनको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखो, माइनस थ्री बाई फोर, यहाँ माइनस से माइनस कैंसिल होगा तो ये कितना बन जाएगा फाइव डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, और यहाँ से ये ठीक है माइनस सेवन बाई सिक्सटीन। अब आपको क्या करना है, ये जो नीचे नंबर लिखे हुए हैं आप इनका एलसीएम फाइंड करोगे, फोर ट्वेल्व और सिक्सटीन, इसका एलसीएम फाइंड करोगे। तो अब आप देखो आपको कोई ऐसा नंबर ढूंढना है जिसकी टेबल में ये तीनों ही नंबर आते हो। चाहो तो पहले टू से कर लो या डायरेक्ट फोर से भी कर सकते हैं। टू से करेंगे two two ज़ार four, two six ज़ार twelve, two eight are sixteen. Two से अगेन करेंगे टू वन ज़ार टू, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू फोर are eight. ठीक है, अब आप देखो यहाँ से <clears throat> अब ये नंबर ऐसे हो गए हैं जो एक सिंगल टेबल में नहीं आते हैं, तो आप पहले थ्री से ही कर दो, थ्री की टेबल में फोर नहीं आता है। अब सिंपल जो अगर एक ही नंबर बचता है तो हम लास्ट में उसी से कर देते हैं। तो एलसीएम हमारा कितना आ जाएगा, ये यहाँ स्टार्टिंग वाले नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है, टू टू थ्री और फोर, तो यहाँ से कितना आएगा टू टू ज़ार फोर, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, ट्वेल्व फोर are forty eight. ठीक है, <clears throat> यहाँ से हमारा एलसीएम आ जाता है फोर्टी एट। एक मैं इसको आपको मतलब एक शॉर्टकट मेथड और बता देती हूँ। अगर आप चाहते हो कि आपको इतना बड़ा एलसीएम ऐसे ना निकालना पड़े तो इसका एक शॉर्ट मेथड देखो क्या होता है। <clears throat> आपको क्या करना है, ये फोर ट्वेल्व और सिक्सटीन, ठीक है, आपको क्या जो ये नीचे नंबर लिखे हैं उनमें से आप सबसे बड़ा नंबर ले लो। सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, सिक्सटीन। ठीक है, तो आप इसी सिक्सटीन की टेबल आपको आती है, देखो आप टेबल पढ़ोगे, आपको ऐसा नंबर फाइंड करना है जो इन दोनों की टेबल में भी आता हो। ठीक है, मतलब इन दोनों से भी कट होता हो। तो अब आप देखो सिक्सटीन है वो फोर से तो कट होता है, लेकिन ट्वेल्व की टेबल में सिक्सटीन नहीं आता। इसे अब नेक्स्ट नंबर देखो सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, ठीक है, थर्टी टू। अब थर्टी टू देखो फोर की टेबल में तो आता है लेकिन ट्वेल्व की टेबल में नहीं आता। मतलब आपको ऐसा नंबर ढूंढना है जो दोनों और दोनों की टेबल में आ जाता हो। ठीक है, सिक्सटीन वन ज़ार सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ार थर्टी टू, सिक्सटीन थ्री ज़ार फोर्टी एट। अब आप फोर्टी एट देखो, फोर्टी एट है वो फोर से भी कैंसिल हो जाता है और वो ट्वेल्व से भी कैंसिल हो जाता है, तो यही हमारा क्या बन जाएगा एलसीएम। ठीक है, ये ये जब है आपको, जब आपको प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा हो जाएगी, अदरवाइज़ आप इसी से ही करो। फोर्टी एट अब आपको क्या करना है, मैंने सिखाया था नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड करेंगे। हम क्या करेंगे, फोर्टी एट को डिवाइड करेंगे फोर से, फोर वन ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट। ये आपको एक चीज़ और, ये आपका रफ वर्क ही है, आप चाहो तो इसको रफ वर्क में भी कर सकते हो। ठीक है, अब जो आंसर नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड कर दिया है, अब जो ऊपर है उससे क्या कर देंगे मल्टीप्लाई, ट्वेल्व को मल्टीप्लाई कर देंगे माइनस थ्री से, ट्वेल्व थ्री ज़ार थर्टी सिक्स और माइनस सिंबल आ जाएगा माइनस थर्टी सिक्स। नेक्स्ट है ट्वेल्व की आप डायरेक्ट ऐसे भी पढ़ लो कि ट्वेल्व की टेबल में फोर्टी एट कहाँ आता है, या फिर आप सिंपल यही रखो नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड। याद रखना है नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड, जो आंसर आ जाए उसकी ऊपर वाले से मल्टीप्लाई। फोर्टी एट को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे, फोर्टी एट को ट्वेल्व से, ठीक है, ट्वेल्व फोर ज़ार फोर्टी एट। अब जो आंसर आया है उसकी मल्टीप्लाई ऊपर वाले से, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी, तो यहाँ पर लिख देंगे ट्वेंटी। नेक्स्ट है, अब आप देखो नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड करेंगे तो मैं यहाँ लिख देती हूँ फोर्टी एट को सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट, और जो आंसर आ जाएगा उसकी मल्टीप्लाई ऊपर वाले से कर देंगे, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन माइनस के ट्वेंटी वन, ठीक है। जब आपकी थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप डायरेक्ट भी कर लोगे कि जैसे सिक्सटीन की टेबल में सिक्सटीन की टेबल में फोर्टी एट कहाँ आता है, सिक्सटीन थ्री ज़ार, तो थ्री आया, थ्री के मल्टीप्लाई माइनस सेवन से। मैंने यहाँ इस वजह से कराया कि आपको अगर समझ नहीं आ रहा हो तो डिवाइड करना है, अदरवाइज आप सिंपल देखो ट्वेल्व की टेबल में फोर्टी एट कहाँ आता है, ट्वेल्व फोर, ट्वेल्व फोर ज़ार फोर्टी एट, तो फोर आया ना, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी। अब ये जो यहाँ पर ये ऊपर ये न्यूमरेटर आ गए हैं, ठीक है, ये जो ऊपर नंबर आए हैं तीन माइनस थर्टी सिक्स ट्वेंटी और माइनस ट्वेंटी वन। अब आपको इनमें से देखना है कि आपको असेंडिंग ऑर्डर लिखना है। असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है, पहले सबसे छोटा नंबर। अब आप देखो ये तो पॉजिटिव का है और ये दोनों नेगेटिव, तो मुझे पता है नेगेटिव वाले नंबर ही छोटे होते हैं, तो मुझे देखना है कि माइनस थर्टी सिक्स और माइनस ट्वेंटी वन इनमें से छोटा कौन सा है। जो देखने में बड़ा होगा वो उतना ज़्यादा छोटा होगा माइनस में। तो सब यहाँ पर कौन सा सबसे छोटा, माइनस ट्वेंटी वन और माइनस थर्टी सिक्स में माइनस थर्टी सिक्स सबसे छोटा है, तो इस पर लिखेंगे वन, ये पहले नंबर पे लिखा जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ बच गए दो नंबर, ठीक है, इनमें से तो मुझे पता है एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो नेगेटिव वाला ही छोटा होगा, इसको सेकंड नंबर पे, तो ये बच जाएगा, इसको थर्ड नंबर पे लिखना है। तो सबसे पहले वन वाले नंबर यहाँ लिखो असेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग ऑर्डर। तो देखो ये वन के ऊपर कौन सा नंबर था हमारा, minus three by four. Next हमारा ये टू के ऊपर कौन सा नंबर है, माइनस सेवन बाई सिक्सटीन, और थ्री के ऊपर मेरा कौन सा नंबर है, minus five by minus twelve. आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आप इनमें से मत लिख देना कि minus thirty six by forty eight, ऐसे नहीं लिखना। आप सिर्फ सिंपल इनकी हेल्प से देखोगे कि कौन सा नंबर है। वन की हेल्प से ये, ये किसकी हेल्प से आया था, यहाँ से माइनस थ्री बाई फोर की हेल्प से, तो आपका आंसर आ जाएगा minus three by four, minus seven by sixteen and minus five by minus twelve. तो यहाँ पर इस वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर फोर करवाया है। अब इसका एक क्वेश्चन बचा हुआ है, क्वेश्चन नंबर फाइव, वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। Thank you so much.